So hey guys, welcome back once again and here I am with another episode of Summoner War Lost Centuria और इसमें मैं बताऊंगा आपको कि कैसे खेला जाता है एक्चुअली गेम। बहुत ही सिंपल गेम है, एट वी एट का गेम है ये, एट वी एट मतलब आपके एट प्लेयर्स और सामने के एट प्लेयर्स, बहुत ही सिंपल गेम है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, पहले तो फॉर्मेशन में ही आपको पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं देखो फॉर्मेशन में आ गया और फॉर्मेशन में आपको दिखेगी फ्रंट लाइन में चार प्लेयर है, बैक लाइन में चार प्लेयर है और एक्सट्रीम राइट में आप देखोगे कि तीन स्पेल्स है। तो यहाँ पर ये फॉर्मेशन यहाँ पर सेट किया जाता है एक्चुअली। तो अभी यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, आप देखोगे कैरेक्टर्स के कार्ड है और कैरेक्टर्स के कार्ड के ऊपर जो है नंबर्स दिखेंगे आपको, ब्लू ब्लू कलर में नंबर दिखेंगे आपको, जो कि five four three two two. तो ये डिनोट करता है कि आपका कैरेक्टर कितना एनर्जी यूज़ कर रहा है, जब आप इन गेम में हो कितना एनर्जी यूज़ कर रहा है, वो ऊपर वाले नंबर्स बता देते हैं। जो टॉप लेफ्ट में नंबर है वो बता देते हैं कि कितना एनर्जी यूज़ कर रहा है। हर कैरेक्टर अलग अलग एनर्जी यूज़ करता है। बॉटम राइट में देखोगे आप फोर फाइव, उसमें भी कलर देखोगे आप, ग्रीन कलर है, पिंक कलर है और सादा ब्लैक कलर है। तो उसमें आपको दिखेगा वो है लेवल ऑफ द कैरेक्टर्स है, level six, level two, level one, two, three, four, ऐसे वो डिनोट करता है, लेवल वो डिनोट करता है। तो ये चीज़ हो गई कैरेक्टर का एनर्जी यूज और लेवल हो गया। और नीचे आप देखोगे one two three four five six seven eight, eight character, तो वो कैरेक्टर वो अलाइन किए वन टू थ्री फोर, मतलब ये पहले कैरेक्टर पर हमला होगा, फिर टू थ्री फोर, ऐसे एक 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 करके कैरेक्टर्स पर हमला, एट अ टाइम एक ही कैरेक्टर पर हमला करते हैं, मतलब normal attack at a time एक ही कैरेक्टर पर होता है। उसके नीचे देखोगे आप नंबर दिखेगा एक फोर टू थ्री एट, वो आपकी टीम की स्ट्रेंथ डिनोट करता है वो नंबर, और उसके नीचे एवरेज माना कॉस्ट ये। तो ये मैंने फॉर्मेशन को आपको बताया है कि ये कैसे वर्क करता है, आपके कैरेक्टर्स एनर्जी लेवल पर वर्क करता है। अभी गेम प्ले में आते हैं और गेम प्ले में बताता हूँ एक्चुअली ये एनर्जी लेवल कैसे यूज़ होती है एंड ऑल। तो यहाँ पर जब अभी गेम प्ले में आया तो आप देखोगे बॉटम राइट में, राइट में देखोगे आपको एक बार दिख रहा है, नीचे कैरेक्टर्स के कार्ड दिख रहा है और उसके नीचे आपको बार दिख रहा है, और उस बार में भी छोटे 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 बार है। तो वो बार ऑटोमेटिकली फिल होते रहता है और वो बार डिनोट करता है कि आपका कैरेक्टर जब उस लेवल एनर्जी लेवल का कैरेक्टर हो गया तो उतने वो छोटे छोटे बार वो यूटिलाइज करेंगे। ये ऑटोमेटिकली फिल होते रहते हैं बार और आपको वैसे उस हिसाब से आपको कार्ड्स यूज़ करनी। तो बहुत ही स्ट्रैटेजी का गेम है, इजी है, स्टार्टिंग में डिफिकल्ट लगता है लेकिन बहुत ही ईजी है, ईजी है समझने में। तो ये चार कैरेक्टर रहते हैं, चार कैरेक्टर्स में थे कोई भी एक कैरेक्टर आप यूज़ कर सकते हो और उसके बाजू में एक बैकअप कैरेक्टर, मतलब अगर एक कार्ड यूज़ किया तो वो उसके पीछे वाला कार्ड वो उधर रिप्लेस करेगा, वो वाला कार्ड वो डिनोट करता है वहाँ पर आ जाएगा।
तो ये सिंपल सा बेसिक टेक्निक है ये गेम में फाइट करने का। सो, फ़िलहाल के लिए आप ये गेम प्ले देखो ये कैसे मैं गेम प्ले खेला है। सो यू कैन सी कि कैसे मैं गेम प्ले खेलता हूँ और कैसे वो एनर्जी यूज़ होती है बॉटम की एनर्जी कैसी यूज़ होती है वो आपको समझेगी यहाँ पर। सो, बेसिकली बहुत ही सिंपल गेम है मुझे तो बहुत सिंपल लगा लेकिन थोड़ा स्ट्रैटेजी अगर आपको स्ट्रैटेजी बनाने आती है तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा खेलने क्योंकि मैं ये गेम तीन दिन से खेल रहा हूँ और मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। पता नहीं कुछ अलग ट्राई करने मिल गया इसके लिए खेल लिया तो बहुत ही मज़ा आ रहा है। तो इस वीडियो में बस इतना ही था एंड सी हाउ मैं गेम प्ले खेल रहा हूँ और आपको समझ जाएगा। और स्ट्रैटेजीज है यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा और in detail मैं आपको बताता हूँ कि कैसे in detail खेलना है इस गेम को। सो, बस फ़िलहाल के लिए बस इतना ही ये ऐसे खेलना है गेम बहुत ही सिंपल गेम है। एनर्जी यूज़ कर करके खेलना है आपके कैरेक्टर और उसका एनर्जी कैसे यूज़ करना है एनर्जी बार लेवल और आपके कैरेक्टर कैसे यूज़ करना है वो इस वीडियो में आपको बताना था मुझे। सो, ये बस इतना ही बस इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay guys.